अस्सलाम वालेकुम। Instrumentation of atomic absorption spectroscopy, इसमें जो हमारे पास सेकंड मोस्ट इंपॉर्टेंट कंपोनेंट है वो है Automizer. Automizer हम तीन तरह के इस्तेमाल कर रहे होते हैं एटॉमिक एब्जॉर्प्शन स्पेक्ट्रोस्कोपी में, वो है बर्नर, नॉन फ्लेम Automizer और कूल्ड फ्लेम Automizer. सबसे टॉप के ऊपर है बर्नर। बर्नर के अगर टाइप्स देखें तो ये दो टाइप्स हैं। सबसे पहले है प्रीमिक्स चैम्बर बर्नर, जिसको हमने प्रीवियस लेक्चर के अंदर डिस्कस कर लिया है। इसके बाद सेकंड टाइप है हमारे पास Total consumption burner. देखो कोई भी बर्नर हो ना, उसके तीन मेजर कंपोनेंट होते हैं। तीन मेजर कंपोनेंट कौन कौन से हैं जो कि एटॉमिक एब्जॉर्प्शन स्पेक्ट्रोस्कोपी के अंदर बर्नर इस्तेमाल हो रहा था, उसके तीन कंपोनेंट हैं जी। सबसे पहले टॉप के ऊपर है जी फ्यूल। यानी देखो बर्नर है उसके अंदर कोई ना कोई गैस वगैरह, पेट्रोल वगैरह, डीजल वगैरह जलाने के लिए तो दोगे। पहले नंबर पे आ जाता है फ्यूल और सेकंड नंबर पे ऑक्सीडेंट कह दो या ऑक्सीडेटिव एजेंट कह दो, ऑक्सीडेंट या फिर ऑक्सीडेंट या फिर ऑक्सीडेटिव एजेंट, और लास्ट वाली चीज़ है जी सैंपल। ये तीन कंपोनेंट होते हैं किसी भी बर्नर के। यहाँ पे जो आज हमने बर्नर इस्तेमाल करना है या एक्सप्लेन करना है, इसमें है total consumption burner. Total consumption burner. अब बात आ जाती है इसको Total consumption burner क्यों कहते हैं। कंजम्पशन बर्नर, कंजम्पशन का मतलब होता है खर्च करना, खर्च करना। क्या मतलब होता है? खर्च करना, टोटल सारे का सारा। अब इसको Total consumption burner इसलिए कह रहे थे, इसमें आपका सैंपल सारे का सारा यूज हो जाता है। This burner, burner is known for total consumption, total consumption, ये टोटल कंजम्पशन के तौर पे जाना, जाना जाता है। क्यों जाना जाता है? Because, क्योंकि in this burner, in this burner, इस बर्नर में all the sample, all the sample is consumed, sample is consumed, इसमें आपका सारे का सारा सैंपल कंज्यूम हो जाता है। इसलिए इसको नाम दे रहे थे Total consumption burner. क्या नाम दे रहे थे? Total consumption burner. Main चीज़ आ जाती है बच्चे इसकी डायग्राम या कंस्ट्रक्शन की। तो अगर कंस्ट्रक्शन देखोगे तो हमारे पास Total consumption burner इस तरह के, इस तरह कुछ होता है। इसमें दो चैम्बर होते हैं, पहले नंबर पे ये और सेकंड नंबर पे इस तरह का ये वाली चीज़, ये कुछ इस तरह का होता है। अब इसमें देखो ये जो दरमियान वाला होता है ये अलग है और ये बाहर वाला अलग होता है। यानी जो चीज़ अगर हम दरमियान वाले चैम्बर में भेजेंगे तो यहाँ पे नहीं आ सकती, अगर यहाँ भेजेंगे वो यहाँ पे नहीं आ सकती। और इसके बाद यहाँ पे हमारे पास होता है फ्लेम, यहाँ हमारे पास कौन सी चीज़ आ जाती है, फ्लेम आ जाता है। ये हमारे पास आ गया फ्लेम। अब फ्लेम के बाद जो सबसे मोस्ट इंपॉर्टेंट, सारी चीज़ें सीखते जाइएगा, सारी चीज़ें मोस्ट इंपॉर्टेंट हैं। अब आपने क्या करना होता है, ऑक्सीडेंट, किसको, ऑक्सीडेंट को जो अंदर वाली ट्यूब है ना उसके अंदर भेजना होता है। ऑक्सीडेंट आपका जाएगा अंदर वाली ट्यूब में। देखो दो ट्यूब्स हैं, मैं इसको थोड़ा सा हाईलाइट कर देता हूँ। आपका ऑक्सीडेंट यहाँ पे जाएगा, ऑक्सीडेंट यहाँ पे जाएगा, मैं थोड़ा सा हाईलाइट कर रहा हूँ ताकि आपको पता चले, ये अंदर वाली ट्यूब में। और इसके बाद हमारे पास जो फ्यूल होता है वो फ्यूल को आप इंटर कर रहे हो तो यहाँ पे फ्यूल को आप इंटर करोगे यहाँ पे और यहाँ पे, यहाँ पे आप किस चीज़ को इंटर कर रहे होगे, फ्यूल को। और फ्यूल को मैं इंटर करके यहाँ पे इस तरह ब्लैक ब्लैक सा बना देता कि ये चीज़ समझते जाइए, बड़ी इंपॉर्टेंट है और यही चीज़ हमने लिखनी होती हैं। तो ये हमारे पास आ गया फ्यूल। फ्यूल के बाद हमारे पास आ जाता है सैंपल। सैंपल को आपने कहाँ से इंटर करना है, याद रखिएगा सैंपल को भी आप जो अंदर वाले हैं ये वाली चीज़ है यहाँ से इंटर कर रहे हो। असल में सैंपल को आप यहाँ से इस तरह कुछ इंटर करते हो, इस तरह से। सैंपल के लिए इसमें बिल्कुल इस तरह एक नाली बनी होती है, यहाँ पे लेके जाके सैंपल को छोड़ देते हैं। लो जी, ये हमारे पास कुछ इस तरह की एक नाली है और यहाँ पे हमने रखा होता है सैंपल सोल्यूशन। यहाँ पे हमने क्या रखा होता है, सैंपल का सोल्यूशन रखा होता है। और यहाँ पे हम एस्पायरेटेड यानी कि थोड़ा सा प्रेशर वगैरह लगा के यहाँ पे सैंपल को इस साइड पे भेज देते हैं, यानी यहाँ से आपका जाना है सैंपल ऊपर की तरफ। और ऊपर हमारे पास है फ्लेम, इसमें आपका सारे का सारा सैंपल ऊपर जाके इस्तेमाल हो जाता है। ये था जी पूरी के पूरी इसकी कंस्ट्रक्शन। क्या है, Total consumption burner किस तरह कॉन्सिस्ट कर रहा होता है, सही है। अब याद रखिएगा इसमें चंद एक चीज़ें जो इंपॉर्टेंट हैं वो ये है कि आपका जब यहाँ से सैंपल जाएगा, ये हमारे पास क्या है सैंपल, सैंपल के ड्रॉपलेट का साइज़ कितना होगा, जब इसको एस्पायरेट करवाओगे यहाँ पे तो उसके सैंपल सोल्यूशन का जो ड्रॉपलेट होगा, ड्रॉप होगा, उसका साइज़ तकरीबन तकरीबन 20 माइक्रोमीटर होता है। कितना होता है, 20 माइक्रोमीटर। तो यही बात लिखूंगा, the size of sample droplet, sample solution droplet कर लो, सैंपल सॉल्यूशन, क्योंकि सैंपल सॉल्यूशन ऊपर की तरफ जा रहा है, sample solution droplet is about, is about 20 micrometer, 20 micrometer ये एवरेज साइज़ होता है। तकरीबन जो एवरेज माना तो इससे ज़्यादा भी हो सकता है, इससे कम भी हो सकता है, लेकिन एवरेज साइज़ तकरीबन तकरीबन 20 माइक्रोमीटर होता है, 20 माइक्रोमीटर।
अब यह था जी हमारे पास पूरी की पूरी कंस्ट्रक्शन। पूरी की पूरी कंस्ट्रक्शन के बाद आप इसके बारे में कुछ लिख सकते हो, वो जो बातें लिखनी है वो आप इसी तरीके से लिख सकते हो। देखो हमारे पास क्या है जी, जो बर्नर है ये दो कंपार्टमेंट कंपार्टमेंट या दो ट्यूब्स पर मुश्तमिल होता है। जो सेंटर वाली ट्यूब होती है इसमें ऑक्सीडेंट को प्रोवाइड कर रहे होते हैं और सैंपल को प्रोवाइड कर रहे होते हैं। इसके अलावा जो बाहर वाली ट्यूब होती है यहाँ पे आपने फ्यूल को प्रोवाइड करना है। जैसे ये सारी की सारी चीज़ ऊपर की तरफ मूव करती हैं, यहाँ पे फ्लेम में आती हैं, तो सारी की सारी चीज़ें जलना शुरू हो जाती हैं। जैसे ही जलेंगी यहाँ पे कुछ ना कुछ अमाउंट में एनर्जी पैदा होगी और एनर्जी पैदा जो होती है वो आपके सैंपल सोल्यूशन के अंदर जो सैंपल सोल्यूशन है, सपोज कि एम एक्स है, इन दोनों कंपोनेंट को अलहदा कर देगी और यही हमारे पास मेन मकसद होता है कि ये दोनों के दोनों कंपोनेंट अलग हो जाएं। इस प्रोसेस को हम नाम दे रहे होते हैं ऑटोमाइजेशन का। क्या नाम दे रहे होते हैं? ऑटोमाइजेशन या ऑटोमाइज़र। इस प्रोसेस, इस चीज़ को ऑटोमाइज़र कहते हैं क्योंकि इसमें आप दो कंपोनेंट को अलहदा अलहदा कर रहे हो। जिस तरह एन ए सी एल है, एन ए सी एल में एन ए को अलग करना और सी एल को अलग करना ऑटोमाइज़र कहलाता है। तो ये था जी हमारे पास सारे के सारा प्रोसीजर। यही हमारे पास आज के लेक्चर में। Thanks for watching, अल्लाह हाफिज़। इसका स्क्रीनशॉट लाजमी ले लीजिएगा।